Hello friends, welcome to Raj Malhotra's IAS. So guys, बहुत हमारे पास डिमांड आ रही थी कि हमें जो है The Hindu Analysis स्टार्ट करना है। तो as per your demand from tomorrow onwards we are coming up with The Hindu analysis. तो हम लोग जो है कल से The Hindu Analysis करेंगे। इसके अंदर आपको जो इंफॉर्मेशन, जो न्यूज़ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ आपको बता दी जाएगी, साथ साथ एक्सप्लेन भी की जाएगी। फिर उसके बाद जो एडिटोरियल, जहाँ पे आप क्या किस टाइप से आपको पढ़ना है, किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन जो है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके पेपर रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है आपको एक्सप्लेन कर दी जाएगी। सो गाइज, कल आप मेरे साथ जरूर पढ़ें 9 A M live on Raj Malhotra's IAS the Hindu analysis. Thank you.
Hello friends, welcome to Raj Malhotra's IAS. तो अब हम जो है The Hindu डिस्कस करेंगे और फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये मार्क करेंगे कि आज की न्यूज़पेपर में हमें क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। तो India can become a global toy hub, तो हमारे प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट है। इस न्यूज़ को थोड़ा हम डिटेल में एनालाइज करेंगे कि उन्होंने क्या कहा है। अच्छा, इसके अलावा आप देखिए 19 lakh NRC excluded stuck in limbo. तो अगर आपको ध्यान हो तो असम के अंदर जो है ये एनआरसी किया गया था। उसके बाद फर्स्ट रिवीजन में 40 लाख लोगों का नाम नहीं निकला था। अब दोबारा जब रिवाइज किया गया था लिस्ट को तो 19 लाख पीपल जो है उनका नाम नहीं निकला है। अब उनको एक स्लिप इशू की जाएगी, ओके, तो जिसका नाम इन्होंने रखा है रिजेक्शन स्लिप। अब रिजेक्शन स्लिप इनको इशू होनी थी, उसके बाद फिर वो दोबारा जाके अपना क्लेम डाल सकते थे। अब कोविड के चलते कोई भी एक्टिविटी इसमें नहीं हुई है, तो उसको लेके जो है ये सारे के सारे लोग एक तरीके से कंफ्यूज्ड हैं कि अब क्या करें। तो ऐसा कहा जा रहा है कि एनआरसी अथॉरिटी जो है वो ये कहते हैं कि सितंबर 1 से जो है इस एक्टिविटी को दोबारा स्टार्ट किया जाएगा। तो ये सारी बात इस न्यूज़ में बताई गई है। अब आप आगे देखिए कि पर premature retirement not a penalty says DOPT. तो दरअसल अब जो है हमारी गवर्नमेंट एफिशिएंसी की तरफ बढ़ गई है। तो वो चाहते हैं कि जो एफिशिएंट जो है पब्लिक सर्वेंट हैं वही केवल जो है एडमिनिस्ट्रेशन में रहें, एफिशिएंसी जो है अब चाहिए इनको, और इसलिए वो प्री मैच्योरली रिटायर कर रहे हैं कुछ ऑफिसर्स को। काफ़ी न्यूज़ में भी आया था, IAS ऑफिसर्स भी जो है उनको प्री मैच्योर रिटायरमेंट दी गई थी, आईआरएस ऑफिसर्स को भी प्री मैच्योर रिटायरमेंट दी गई थी कि जो लोग अच्छे से काम नहीं करते, अच्छे से परफॉर्म नहीं करते, उनका रिव्यू करके कि उन्होंने पूरे करियर में कैसा परफॉर्मेंस दिया है उनको रिटायर कर देते हैं जो उनको लगता है कि ये ठीक नहीं है। तो आगे देखते हैं। अब यहाँ पे इसको उड़ीसा फ्लड को हम थोड़ा डिटेल में जानेंगे कि देखिए यहाँ पे जो रिवर्स, जिन रिवर्स में ये फ्लड आई है उनके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि प्रीलिम्स के अंदर क्वेश्चन वैसे पूछे जाते हैं। Haldi loses its flavour amid pandemic, okay, तो यहाँ पे कंधमल हल्दी के बारे में बात की गई है, तो जीआई टैगिंग उसको देखेंगे, थोड़ा एक क्वेश्चन भी डिस्कस किया जाएगा। अच्छा, आप ये देखिए ये कंधमल हल्दी जो है ये ओडिशा की है, ओके, ये आपको याद रखना है।
कंधामल हल्दी, और अभी हुआ क्या है कि उसके कंजम्पशन में कमी आई है, तो इसलिए जो है बिक नहीं रही है मार्केट के अंदर, तो इसलिए ये न्यूज़ बनी है। ओके, अब फिर आप देखिए denial of GST dues will crush federalism says Bengal finance minister. तो देखिए यहाँ पे एक तरीके से सेंटर और स्टेट उनके बीच में डिफरेंसेस आ गए हैं। क्यों आ गए हैं? क्योंकि जीएसटी के कुछ ड्यूज थे जो कि सेंटर गवर्नमेंट को स्टेट गवर्नमेंट्स को देने थे, वो अब हो नहीं पा रहे हैं। क्यों नहीं हो पा रहे हैं? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू नहीं है। तो इसको भी हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप देखिए फिर आगे कौन से पेज पे चलना है। इसके अंदर poor air quality in smart cities, ये आपका पेज नंबर है फाइव, ठीक है। पेज नंबर फाइव के अंदर poor air quality in smart cities, क्योंकि कोऑर्डिनेशन नहीं है। इस न्यूज़ को थोड़ा और हम डिटेल में जानेंगे। तो दरअसल हुआ क्या था कि पूना के अंदर एक सर्वे कराया गया था और कुछ प्रॉब्लम्स जो हैं वो फाइंड आउट की गई हैं। अच्छा, इसके साथ साथ आपको एक चीज़ और याद होनी चाहिए कि यहाँ पे एनसीएपी के बारे में कहा गया है। ओके, तो उसका टारगेट ईयर क्या है, ठीक है, वो आपको मालूम होना चाहिए। National clean air programme government ने स्टार्ट किया था, उसका टारगेट ईयर है कुछ, ठीक है ना, उसको भी आपको मालूम होना चाहिए कि क्या उसका टारगेट ईयर है। तो जैसे यहाँ पे मेंशन है कि 2024 तक, ठीक है, पीएम पार्टिकुलेट मैटर का जो होता है, मतलब उसको 20 टू 30 परसेंट कम किया जाएगा। ओके, तो पीएम 2.5 जो हम बोलते हैं कि जो एक तरीके से कैंसर तक कर सकता है, उसको 20 टू 30 परसेंट तक घटाया जाएगा बाय 2024। ये जो है आपका नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम का टारगेट है, ठीक है। ये आपको याद रखना कि इसका गोल क्या है। तो अब हम इसको दिक्कत देखेंगे कि प्रॉब्लम एक्चुअली हुई क्या है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं कि यहाँ पे तो इतना हो गया। अब यहाँ पे जो एडिटोरियल्स की बात आती है तो एडिटोरियल्स के लिए एक सेपरेट सेक्शन, सेपरेट डिस्कशन हम जो करेंगे और उनको उसके अंदर जो है काफ़ी एडिटोरियल्स जो कवर किए जाएंगे जो आज के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो एक तो ये चाइना के ऊपर जो एडिटोरियल है ये हम कवर करेंगे, ठीक है। फिर आप देखिए ये मेन एडिटोरियल जो है a development that will hardly put India at ease, ये वर्ल्ड बैंक की कुछ रिपोर्ट्स वगैरह आई हैं, उसके उसको पूरा स्टडी किया जाएगा और क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, क्यों ये एक सेपरेट सेक्शन जो है हम उसको देंगे। अच्छा, अब ये डिस्कस किया जाएगा, okay, when crisis pay politically. तो ये आपके एडिटोरियल्स हैं जिनके लिए एक सेपरेट वीडियो बनेगा। अच्छा, अब आप पेज नंबर एट पे आइए तो यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्या है, देखिए ये डिस्कस करेंगे हम। Karnataka CM flags roro train to Solapur, ठीक है ना, रोल ऑन रोल ऑफ। तो आप ये देखो कि कैसे ट्रेन के ऊपर ये ट्रक जा रहे हैं, ठीक है। ये रोरो सर्विस स्टार्ट हुई है, roro, roll on roll off, कि पहले ट्रेन पे ट्रक चढ़ा दो रोल करके, उसके बाद ट्रक उतार दो, रोल ऑफ। ओके, तो ये पूरा देखेंगे कि क्या आइडिया क्या है हमारा। अच्छा, फिर ये Channapatna artisans awaits government assistance, इसको भी थोड़ा कवर कर लेंगे, तो ये न्यूज़ भी आप देख लेना। ओके, तो अब हम देखते हैं आगे क्या है। अच्छा, ये जो है उर्जित पटेल साहब का इंटरव्यू आया है, इसको डिटेल में हम कवर करेंगे क्योंकि काफ़ी इंफॉर्मेटिव और इम्पोर्टेंट है ये। ओके, इंफॉर्मेशन बहुत अच्छी मिल जाएगी आपको, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा ये। अच्छा, इसको हम पूरा डिटेल में कवर करेंगे। चलिए आगे देखते हैं। अच्छा, आरसीईपी पे Ram Madhav calls for flexibility on RCEP, तो इन इन्होंने कुछ राय दी है, उसको देखेंगे। फिर आरसीईपी की डिस्कशन जो हुई थी, इंडिया क्यों बैकआउट कर गया था, उसको भी थोड़ा जो है हम डिटेल में देखेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि मामला क्या था। Rise in post traumatic stress disorder, ये आप देखना क्योंकि लॉकडाउन के चलते लोगों को एक तरीके से काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है मेंटल हेल्थ को लेके, तो वो हम पूरा देखेंगे क्या है इसके अंदर, ठीक है। अच्छा, तो इन बातों को कवर किया जाएगा यहाँ पे। अब फिर आपका ये वर्ल्ड का एक पेज है, इसके अंदर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये है, Hezbollah open new Lebanon pact proposal. तो हिजबुल्ला के बारे में थोड़ी जानकारी हम देखेंगे क्या हिजबुल्ला कहना चाह रहा है। Ghani names council for peace deal with Taliban, तो तालिबान के साथ जो पीस टॉक्स चल रही है उससे रिलेटेड जो है न्यूज़ है, इसको भी यहाँ पे हम थोड़ा देख लेंगे कि क्या ये कहना चाह रहे हैं। ओके, तो आज के सेशन को हम शुरू करते हैं कि अब जो है न्यूज़ को हम थोड़ा डिटेल में एनालाइज करते हैं। तो देखिए, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने बोला है कि India can become a global toy hub, तो दरअसल बात क्या है कि ये जो टॉय की इंडस्ट्री है ये सेवन लाख करोड़ की इंडस्ट्री है ग्लोबली, और इंडिया का शेयर जो है इसके अंदर बहुत ही थोड़ा है। तो पीएम ने एक तरीके से टीम अप फॉर टॉयज करके एक आह्वान किया है, जिसे बोलते हैं, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि एंटरप्रेन्योर्स और स्टार्टअप्स जो हैं वो साथ आ जाएं और एक तरीके से एक टीम की तरह काम करें, टीम अप फॉर टॉयज, कि कैसे हम जो है टॉयज के अंदर ग्लोबल जो मार्केट है उसके अंदर इंडिया के जो टॉयज प्रोड्यूस करें और उनको एक्सपोर्ट करें। अभी देखो इंडिया के अंदर, इंडियन मार्केट के अंदर चाइनीज़ टॉयज़ की बहुत ज़्यादा पेनिट्रेशन है। आप देख लो सारे के सारे टॉयज़ जो हैं एक तरीके से आपको चाइनीज़ ही नजर आएंगे जो मार्केट में मिल रहे हैं। तो यहाँ पे हमें जो है अपनी क्वालिटी को भी बढ़ाने की ज़रूरत है, प्रोडक्टिविटी को भी बढ़ाने की ज़रूरत है। उसके चलते पीएम ने एक तरीके से कहा है कि सब लोग साथ आ जाएं, okay, team up for toys, ये उन्होंने आह्वान किया है कि कैसे सेवन लाख करोड़ की ये पूरी इंटरनेशनल मार्केट है और अगर हम एज ए टीम काम करेंगे तो ज़रूर अपनी प्रोडक्टिविटी को भी बढ़ा पाएंगे, क्वालिटी को भी इंप्रूव कर पाएंगे। ये है आपका पेज वन का पीएम मोदी का जो पूरा उन्होंने बोला था उसका Analysis. अब आप देखिए 14 lakh affected, 17 killed in Odisha floods. अब यहाँ पे जो है कुछ नदियों के बारे में बात की गई है, तो वो जो रिवर्स हैं उसके बारे में आपको पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। तो आप उन रिवर्स के बारे में पढ़ेंगे तो देखिए कि यहाँ पे एक कौन सी रिवर्स के बारे में बात की गई है इसके अंदर, कि जो फ्लड जो आई है वो दरअसल सुबर्ण रेखा, ओके, सुबर्ण रेखा ये रिवर है, फिर दूसरी है बैतरानी, ठीक है, फिर है ब्रह्माणी, अब हम सबसे पहले इन रिवर्स को देख लेते हैं कि ये कहाँ पे लोकेटेड है। देखो उड़ीसा में फ्लड्स आई हैं तो अंडरस्टूड है कि उड़ीसा में ये कहीं ना कहीं लोकेटेड होंगी, ठीक है। तो आप ये देखिए प्रीलिम्स 2015 का क्वेश्चन कैसे इन्होंने जो है गोदावरी की एक तरीके से ट्रिब्यूटरीज पूछ ली थी। अब ये जो रिवर्स आई हैं इनके बारे में थोड़ी जानकारी आपको होनी चाहिए। तो ये मैप आप देख रहे हो, ये है आपकी सुबर्ण रेखा, ओके, ये जा रही है सुबर्ण रेखा। अब ये बंगाल और एक तरीके से जो उड़ीसा का बॉर्डर है वहाँ पे आपको ये नदी जो है बहती हुई नजर आती है और ऊपर झारखंड से ये शुरू होती है, ठीक है। मतलब छोटा नागपुर प्लेटो के आसपास जो है कहीं पे इसका उद्गम स्थल होगा जहाँ से जो है रिवर स्टार्ट होती है। फिर है आपकी ब्रह्माणी, ओके, ये है आपकी ब्रह्माणी और ये रिवर है आपकी बैतराणी। अब आपको यहाँ पे एक चीज याद रखनी कि सुबर्ण रेखा, ब्रह्माणी, बैतराणी ये किसी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, इंडिपेंडेंट रिवर जो है अपनी चल रही हैं। अच्छा, अब यहाँ पे आपको एक और रिवर का मैं बता देता हूँ कि ये है आपकी वैन गंगा, ठीक है ना, वैन गंगा। अब ये वैन गंगा के बारे में मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि ये भी न्यूज़ में आया था कि एमपी के अंदर भी फ्लड्स आई हैं और यहाँ पे वैन गंगा रिवर में भी फ्लड्स आई हैं, ओके। तो ये थोड़ी बहुत जानकारी आपको समझनी है कि कैसे जो है आप अलग अलग रिवर्स को आइडेंटिफाई करें और ये देख लें कि ये किसकी ट्रिब्यूटरी है किसकी नहीं है। अच्छा, इनकी ट्रिब्यूटरी क्या है वो भी आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, डिटेल में देखना पड़ेगा, क्योंकि अब ये न्यूज़ में आया है। तो ऐसे हम तैयारी को कर सकते हैं। तो ये जीआई टैगिंग से रिलेटेड जो न्यूज़ मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि कंधमल, ओके, कंधमल हल्दी, ठीक है जी, ये जो हल्दी है आपकी ये कहाँ से लोकेटेड है, इसको जीआई टैग मिला हुआ है, ठीक है, पहली चीज़ तो ये आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, ये भी कंधमल डिस्ट्रिक्ट से लोकेटेड है। कंधमल डिस्ट्रिक्ट कहाँ पड़ता है आपका, ये भी ओडिशा के अंदर पड़ता है, ओके। तो ये इस तरीके से हमें पढ़ना है थोड़ा। अच्छा भाई, इसकी बिक्री जो है नहीं हो रही, मार्केट इतनी मिल नहीं रही इसको, ये पूरी कहानी। अब जीआई टैगिंग पे आप ये प्रीलिम्स 2015 का क्वेश्चन देखो, ये पूछा था कि इनके पास जो है, इनमें से किसके पास जो है जीआई टैगिंग है। तो ये इसके अंदर आप कहीं पे कंधमल हल्दी भी लिख सकते हैं वो, तो ऐसे आपको याद रखना। अच्छा, फिर कौन से स्टेट के अंदर रजिस्टर्ड है ये भी आपको याद रखना है। अच्छा, अब हम नेक्स्ट पेज पे चलेंगे जो ये कहता है कि denial of GST dues will crush federalism. ऐसा क्यों हुआ? देखिए, जब जीएसटी को इंट्रोड्यूस किया गया था तो उसके अंदर एक बात थी, सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रॉमिस किया था कि अगर आपके रेवेन्यू कम रह जाते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है कंपनसेट कर देगी पांच साल तक, ओके। तो कंपनसेशन फाइव इयर्स तक जो है वो सेंटर ने प्रॉमिस किया था कि आपके रेवेन्यू में जो भी कमी आएगी वो हम कंपनसेट कर देंगे। अच्छा, अब प्रेजेंटली हुआ क्या है, देखो कोविड का असर आपको हर जगह देखने को मिलेगा, ओके। तो यहाँ पे भी कोविड इंपैक्ट है, कोविड आ गया।
अब जीएसटी कलेक्शन ही पुअर हुआ है, ठीक है ना, जीएसटी कलेक्शन डाउन है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी पैसा नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट्स के पास भी पैसा नहीं है, तो क्या करें अब, सभी जो है एक तरीके से फंसे हुए हैं। तो उसके ऊपर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने स्टेटमेंट दे दी थी कि ये जो अभी सिचुएशन है वो एक्ट ऑफ गॉड है, कि भगवान की मतलब एक तरीके से भगवान ने ये जो है किया है। अब भगवान ने क्या किया है क्या नहीं किया वो तो बात की बात है, लेकिन जो स्टेट गवर्नमेंट्स का शेयर है वो तो देना पड़ेगा। अच्छा, सपोज सेंट्रल गवर्नमेंट इस सिचुएशन में नहीं है कि वो शेयर दे दे, तो उस सिचुएशन में क्या करे कि परसुएड करना पड़ेगा, ओके, कि कैसे जो है बाकी स्टेट्स को परसुएड किया जाए कि आप थोड़े टाइम के लिए कम में गुजारा कर लें, ठीक है ना, ये कर सकते हैं ना। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को एक तरीके से, और खासकर पीएमओ को, यहाँ पे पीएमओ का इंटरवेंशन ज़रूरी है, और वो एक तरीके से इसको बहुत क्लोजली मॉनिटर भी कर रहे हैं कि क्या सिचुएशन चल रही है, कि पीएमओ अगर एक्टिव होगा तो स्टेट गवर्नमेंट्स को परसुएड किया जा सकता है। अब देखो सेंटर के भी हाथ बंधे हुए हैं, तो इसीलिए ये समस्या है, तभी इसको सोल्व करेंगे जब सब लोग साथ आके काम करेंगे। वही यहाँ पे एक तरीके से कहा गया, लेकिन पॉलिटिक्स तो चलती है, अब बंगाल के अंदर इलेक्शन भी है, तो इसलिए थोड़ा मामला और इन्होंने कॉम्प्लेक्स कर दिया था। अच्छा, poor air quality in smart cities due to lack of coordination. अब ये न्यूज़ हम देखेंगे कि लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन का क्या एंगल है इसके अंदर। तो देखिए, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम जो है वो शुरू किया गया था, और उसका टारगेट क्या है कि जो पार्टिकुलेट मैटर है, ठीक है, उसकी वजह से जो पॉल्यूशन होता है उसको 20 टू 30% जो है वो कम किया जाएगा बाय 2024। ये जो है टारगेट इन्होंने रखा था। अच्छा, अब आप इसके अंदर ये देखो कि ये टारगेट तो रख दिया, अब यहाँ पे कोऑर्डिनेशन अलग अलग लेवल की जो एजेंसीज है उनके बीच होना चाहिए। तो साथ में गवर्नमेंट ने क्या स्टार्ट कर दिया, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट, ठीक है ना। अब प्रॉब्लम क्या हो रही है, स्मार्ट सिटी भी है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन वो भी अलग से काम कर रही है, और एक तरीके से जो इसके अंदर डाटा मॉनिटरिंग का कंपोनेंट है, ठीक है, जो ये नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम है उसके अंदर जो है आपके सेंसर्स लगाए जाएंगे, डाटा मॉनिटर किया जाएगा। अब जो डाटा कलेक्ट हो रहा है, पूरे अपरेटस पूरा लगा हुआ है, पुणे शहर की इन्होंने केस स्टडी ली थी कि सब कुछ लगा हुआ है। अब उस डाटा को एनालाइज कौन करेगा? आपने आंकड़े तो इकट्ठे कर लिए, एनालाइज कौन करेगा? ये यहाँ पे समस्या आ रही है। इसलिए कोऑर्डिनेशन बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मल्टीपल एजेंसीज यहाँ पे काम कर रही है। भाई ये कोई और एजेंसी संभाल रही है, ठीक है ना, फिर डाटा मॉनिटरिंग का काम किसी और एजेंसी का है, थर्ड पार्टी का। उसके बाद स्मार्ट सिटी के लिए इंप्लीमेंटेशन के लिए एक एसपीवी अलग से बना हुआ है, ठीक है ना, स्पेशल पर्पस व्हीकल, वो ऑर्गेनाइजेशन ही अलग से बना रखी है उन्होंने कि वो डेडिकेटेडली स्मार्ट सिटी को एक तरीके से इंप्लीमेंट कराएगी पूरी स्कीम को। तो मल्टीपल एजेंसीज हैं और उनके बीच में कोऑर्डिनेशन यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा, कन्वर्जेंस नहीं देखने को मिल रहा, इसलिए जो है ये मामला थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो गया है। पूना की केस स्टडी इन्होंने डाली है। तो चीज़ तभी अच्छे से इंप्लीमेंट होती है यदि उसको कोऑर्डिनेटेड वे में किया जाए, और यहाँ पे वो चीज़ मिसिंग नज़र आ रही है। ठीक है जी। अच्छा, अब आपको मैंने स्टार्टिंग के अंदर बताया था कि Karnataka CM flags ro ro train to Solapur. अब ये रोरो जो है एक तरीके से बेंगलुरु से सोलापुर जो है इन्होंने स्टार्ट किया है। अब इसका मेन फ़ायदा कहाँ हो सकता है, तो आप ये देखिए दिल्ली के अंदर, ओके, या फिर मुंबई के अंदर, या फिर किसी और बड़े शहर के अंदर जो सिटी के अंदर ट्रक्स जाते हैं वो एक तरीके से ट्रेन के थ्रू बाईपास कर सकते हैं उनको, कि अगर मान लो सिटी के अंदर ट्रक ले जाने ज़रूरी हैं, या तो पहले बाईपास अच्छा सा बना हुआ हो, अगर नहीं बना हुआ तो आप इस रोरो सर्विस के थ्रू जो है एक एंड से लेके दूसरे एंड तक सिटी के ट्रक्स को लेके जा सकते हैं। दिल्ली के अंदर ये पहले आइडिया प्रपोज था, अब तो वेस्टर्न पेरिफेरल वे और ईस्टर्न पेरिफेरल वे वहाँ पे बन गया है, तो एक तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है, अदरवाइज इसको भी हम यूज़ कर सकते थे। तो ये बहुत अच्छा एक तरीका है और यहाँ पे इन्होंने वैसा ही किया है। तो हाईवे के ऊपर कितना ट्रैफिक है उसको एनालाइज करने के बाद इन्होंने ये डिसीजन लिया और ट्रेन के ऊपर जो है ट्रक चढ़ा रखे हैं, देखो आप, ठीक है ना, उनको ऐसे भेजा जा रहा है और एक साथ मल्टीपल ट्रक्स जो हैं वो चढ़ जाएंगे, और जिससे जो है थोड़ी और टाइमली डिलीवरी में टाइम मतलब अच्छा फ़ायदा होगा इसका, क्योंकि देखिए जो ड्राइवर सोना सोने का टाइम होता है तो रेस्ट तो वो ट्रेन में कर सकता है जब ट्रक जो है ट्रेन में चल रही है, ठीक है ना, तो वो रेस्टिंग टाइम है वो उस टाइम पे एक तरीके से ड्राइवर ट्रक में रेस्ट कर सकता है, फिर जो है वो उतर के वापस रोड पे जो है ट्रक को आगे लेके जा सकता है, अपनी जर्नी कंटिन्यू कर सकता है। तो थोड़ा फास्ट यहाँ पे एक तरीके से लॉजिस्टिक्स अरेंजमेंट आपका हो जाएगा। ये पूरा आइडिया इन्होंने एक तरीके से सोलापुर टू बेंगलोर शुरू किया है, roll on roll off, okay. अच्छा, ये आपको पता लगना है कि चन्नपटना की बात है, ओके। चन्नपटना, जैसे अभी मोदी जी ने बोला कि हमें टॉय, एक तरीके से टॉय की मार्केट है उसको हम पूरा कैप्चर करेंगे, और उन्होंने आह्वान किया, ठीक है ना, टीम अप फॉर टॉय। तो यहाँ पे चन्नपटना जिसको गोम्बे गल्ला ओरू बोलते हैं, ओके, गोम्बे गल्ला ओरू, ये इसका नाम है गोम्बे गल्ला ओरू, इसको टॉय सिटी इसको बोला जाता है, और ये कर्नाटका में लोकेटेड है। तो वहाँ पे जो आर्टिसंस हैं उन्होंने अपील की है कि आप हमारी थोड़ी मदद करें, अभी कोविड का टाइम चल रहा है तो गवर्नमेंट की तरफ से थोड़ा सपोर्ट होगा तो हम अच्छे से एक तरीके से कंट्रीब्यूट कर पाएंगे। आप देखिए टॉय इंडस्ट्री वगैरह में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है, मार्केटिंग की, ओके। तो मार्केटिंग में क्या होता है कि आपको ना काफ़ी जो है एक तरीके से अवेयर होना पड़ता है, और हमारे यहाँ पे जो आर्टिसंस हैं उनका एजुकेशन लेवल, उनका अवेयरनेस, उसकी थोड़ी कमी रह जाती है, इसलिए थोड़ा पीछे रह जाते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट को यहाँ पे फोर फ्रंट पे आके काम करना चाहिए और इनको इंसेंटिव्स देने चाहिए, पॉलिसी इनके लिए बनानी चाहिए, तभी हम एक तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे और इस इंडस्ट्री को एक तरीके से इंडियन जो शेयर है वो बढ़ा पाएंगे। अच्छा, यहाँ पे प्रीलिम के लिए जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको ये याद रखनी है कि इसको बोलते हैं गोम्बे ठीक है, ये नाम याद रखना, गोम्बे गल्ला ओरू। ओके, गोम्बे गल्ला ओरू, ये आपका चिन चन्नापटना जो है इसका नाम है गोम्बे गल्ला ओरू और ये कर्नाटका में लोकेटेड है, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। ये प्रीलिम सेंट्रिक इन्फॉर्मेशन हो गई, ये कर्नाटका में लोकेटेड है। बाकी पॉलिसी इनिशिएटिव हो इनके लिए और इंसेंटिवाइज किया जाए, ये आपके लिए मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है और ये आर्टिसंस भी यही चाह रहे हैं। अब ये उर्जित पटेल साहब का जो इंटरव्यू है इसको थोड़ा हम डिटेल में कवर करेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट बातें जो है इन्होंने हाईलाइट की हैं। तो देखिए, ये बेसिकली अपनी किताब इन्होंने लिखी है जिसको, जिसका नाम है overdraft saving the Indian saver. Okay, तो इस किताब से रिलेटेड ये पूरी डिस्कशन है और इन्होंने पहली स्टेटमेंट क्या लिखी कि non performing assets increases the borrowing cost for everyone in the economy including the good borrowers, warns the former RBI chief. अब इस स्टेटमेंट का मतलब समझे आप कि कैसे जो है जब नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बढ़ती हैं तो बैंक जो है थोड़ा रिलेक्टेंट होता है कि वो जो जिसको सही में जो अच्छा बोरोवर है, ठीक है ना, जो पैसा लेके बिजनेस करेगा, जिसके पास आइडियाज अच्छे हैं, बैंक उस पर विश्वास नहीं करती और उसको पैसा नहीं देती। अच्छा, इसके अलावा जो आरबीआई रेट ऑफ इंटरेस्ट को कम करता है वो बेनिफिट भी नीचे तक जो है नहीं पास ऑन किया जाता। तो उसके अलावा ये बात इन्होंने कही है कि हमारी ये टेंडेंसी होती है कि हम मतलब पूरे एंड तक चीज़ों को लेके जाते नहीं और पहले ही प्री मैच्योर विक्ट्री डिक्लेयर कर देते हैं। अच्छा, यहाँ पे इन्होंने प्री मैच्योर विक्ट्री का कैसे बोला कि देखिए जो फिस्कल डेफिसिट का टारगेट हमने किया था कि तीन परसेंट तक हम लेके आएंगे उसे, अच्छा अब वो चल रहा है, अब वो जैसे कैसे थ्री पॉइंट एट या थ्री पॉइंट सिक्स तक वो पहुंच गया था। ओके, अब अभी पूरा टारगेट जो है हमारा हमने अचीव नहीं किया, हमने पहले ही जो एक तरीके से विक्ट्री डिक्लेयर कर दी थी और फिर कहा कि चलो ठीक है अब तो हम करीब हैं, तो थोड़ा ढीले पड़ गए हम, ठीक है ना, अपने काम को लेके और इस टारगेट को अचीव करने को लेके। अब हुआ क्या, कोविड नाइन्टीन आ गया तो टारगेट फिर रिवाइज हो गया, अब टारगेट फिर बढ़ गया है। ओके, तो इसको बढ़ा के थ्री पॉइंट एट कर दिया गया है करंट फिस्कल ईयर के लिए। तो ये समस्या है। इन्होंने कहा है कि जब आप पॉलिसी बनाते हो, जो स्टेप लेते हो उसको इम्प्लीमेंट करो, रोल बैक नहीं होना चाहिए। और हमारे केस में, इंडिया के केस में रोल बैक जो है वो ज़्यादा देखने को मिलता है। ओके, तो उसमें क्या होता है, थोड़ी क्रेडिबिलिटी की कमी आती है। तो जो आप टारगेट रखते हो उसको अचीव करने के लिए आगे बढ़ो। अच्छा, फिर इन्होंने कहा है कि आरबीआई जो है प्रोफेशनल इंटीग्रिटी तो उसकी बहुत बढ़िया है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन थोड़ा सॉफ्ट रेगुलेटर है। तो ये सवाल आया कि क्यों आपने बोला कि आरबीआई को सॉफ्ट रेगुलेटर क्यों बोला? तो इन्होंने कहा कि गवर्नमेंट जब प्रेशराइज करती है तो आरबीआई अपना डिसीजन चेंज कर लेता है, ठीक है, इसलिए ये जो है आरबीआई की क्रेडिबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। ये आरबीआई गवर्नर लिख रहे हैं, देखो कि कैसे आरबीआई की क्रेडिबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगता है जब सरकार जो है प्रेशराइज करती है। अब ये कहाँ पे देखने को मिला हमें कि एक तरीके से प्रॉफिट सरप्लस जो है उसको शेयर करने की बात थी, ठीक है, जिसके ऊपर जो है इन्होंने मना कर दिया था उर्जित पटेल साहब ने, और फिर उन्होंने रिज़ाइन कर दिया था। तो वहाँ पे गवर्नमेंट प्रेशराइज कर रही थी कि आरबीआई अपना जो सरप्लस है वो हमारे साथ शेयर करे। अब ये कहते थे कि हम आपके साथ शेयर कर लेंगे लेकिन हमें भी तो कंटिजेंसी के लिए चाहिए, तो मतलब एकदम जो है कोई ज़रूरत पड़ जाए तो आरबीआई के पास भी तो फंड होना चाहिए। तो इनकी बात भी सही थी। तो वहाँ पे थोड़े डिफरेंसेस थे और एक तरीके से आरबीआई थोड़ा ढीला पड़ गया और वो सरकार के आगे झुक गया। अच्छा, कैसे जब रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करने का दबाव भी आरबीआई के ऊपर डाला जाता है, ये भी हमें पता है। अच्छा, अब आप देखिए, ये कहते हैं कि important parts of banking regulation act are not applied to banks. ठीक है, अब जो बेसिकली ये कहाँ देखने को मिलता है, जो पब्लिक सेक्टर बैंक है उनके अंदर। अब होता क्या है कि जब ये रेगुलेशन जो एक्ट बना रखे हैं, जो लॉज बना रखे हैं, वही जब बैंक्स में नहीं लगते तो जो रेगुलेटर है आरबीआई जैसा, वो पावरलेस हो जाता है। ओके, और जो बैंक्स हैं पॉलिटिकल इंटरफेरेंस और ये सारी चीज़ें होती हैं उसके अंदर, कैसे जो है अपॉइंटमेंट, वहाँ पे भी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस, तो इसलिए जो है आरबीआई की एक तरीके से इफेक्टिवनेस जो है वो कम हो जाती है। है तो ये बैंक रेगुलेटर, लेकिन अगर सरकारी इंटरफेरेंस होगा, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस होगा तो एफिकेसी घटेगी ही घटेगी। फिर ये कहते हैं कि restructure standard assets and oxymoron. तो इनका ये मानना है कि जो आप एसेट रिकंस्ट्रक्ट, जो बार बार रीस्ट्रक्चर की बात करते हो, इसका मतलब क्या है, जो लोन रीस्ट्रक्चरिंग की बात होती है वो कभी नहीं होना चाहिए, उस वो बहुत नुकसान देता है। कैसे इन्होंने बताया, ठीक है ना, कि लोन रीस्ट्रक्चरिंग नहीं होनी चाहिए। तो कहते हैं कि जब आप रीस्ट्रक्चर कर देते हो तो वो एक तरीके से जो बैंक की बैलेंस शीट है, जिस बैंक ने लोन दिया हुआ है उसकी बैलेंस शीट होती है, आपको ट्रू पिक्चर पता ही नहीं लगती कि उसकी हेल्थ क्या है। जब आपको ग्राउंड रियलिटी पता होगी तभी तो आप पॉलिसी इनिशिएटिव लोगे और उसको ठीक करने के लिए काम कर सकते हो। अब बात होती है कि कुछ भी समस्या होगी तो लोन को रीस्ट्रक्चर कर दो। अभी थोड़े टाइम पहले गवर्नमेंट ने लोन को रीस्ट्रक्चर किया था, अब कोविड आ गया, अब और ज़्यादा लोन को रीस्ट्रक्चर किया जाएगा। तो उस सिचुएशन में बैंक कैसा परफॉर्म कर रहा है, बैंक कितनी, उसके एसेट्स कितने हैं, कितने लोन हैं, कैसे उन्होंने एक्टिविटी कर रखी है, कितनी अच्छी परफॉर्मेंस है, उसका क्लियर आइडिया जो है वो नहीं लगता, इसलिए जो है बैंक नहीं सुधरते। अच्छा, फिर इन्होंने एक तरीके से ये एग्जांपल दिया कि जो डेट रीस्ट्रक्चरिंग है ये 2001 में स्टार्ट हुई थी और वो धीरे धीरे करते करते उन्होंने इतने ज़्यादा प्रॉब्लम के अंदर कंट्रीब्यूशन किया और यही कंट्रीब्यूशन जो है एक तरीके से कारण बना जो प्री 2014 एनपीए साइकिल आई थी, जब सारा शोर मचना शुरू हुआ था कि सब जो है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बनते जा रहे हैं, बैंक करप्सी फाइल हो रही है, ठीक है। तो ये मामला तब का है। ये कहते हैं कि जब आप डेट रीस्ट्रक्चरिंग करते हो तो इससे ये सारी समस्याएं आती हैं। तो बात इनकी सही है कि कैसे जो है आपको क्लियर पिक्चर तो होनी चाहिए, तभी तो आप, जब तक आपको समस्या नहीं पता होगी, डॉक्टर के पास अगर हम जाएंगे और उसको अपनी बीमारी की क्लियर पिक्चर नहीं देंगे तो हमें दवाई कैसे देगा। वैसे यहाँ पे ये सिचुएशन है। अच्छा, फिर इन्होंने ये बोला कि बैंक्रप्सी की जो बात थी उसके लिए आरबीआई ने एक सर्कुलर जो है वो इशू किया था, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने बाद में जो है कैंसिल कर दिया कि इलीगल है ये। ये 2018 में सर्कुलर था जिसके अंदर आरबीआई ने एक तरीके से बैंक्स को फ्री हैंड दे दिया था। उन्होंने कहा था कि जो भी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं या कंपनीज डिफ़ॉल्ट हो रही हैं जो, उनको आप देखो और फ्री हैंड दे देते कि आउट ऑफ कोर्ट जो है उसको सेटल कर लो। अच्छा, ये करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि देखिए अगर आपके एनपीए अनरिजॉल्व चलते हैं, ठीक है, अगर आपके एनपीए अनरिजॉल्व चलते हैं तो आपका जो कैपिटल है वो सब कुछ एक तरीके से फंस जाता है वहाँ पे। अब ये पैसा अगर वहाँ से छूट जाए, ठीक है ना, जैसे कैसे करके मामला रफा दफा करके आउट ऑफ कोर्ट जो है लोन के ऊपर जो भी सेटलमेंट होनी है वो हो जाए और ये पैसा छूट जाए, तो ये पैसा वापस इकोनॉमी में लगेगा और नौकरियां पैदा होंगी और लोन दिए जा सकेंगे, ठीक है ना, बोरोवर्स के लिए भी मौका होगा और बैंक जो है वो भी आराम से लेंड कर पाएंगे। लेकिन ये पैसा जो है वहाँ पे फंस के खड़ा हो जाता है, चार चार पाँच पाँच साल केस चलते रहते हैं लेकिन कोई सोल्यूशन इसका नहीं निकलता। अच्छा, जो एसेट की वैल्यू है, सपोज कंपनी है, अब वो दिवालिया होनी शुरू हुई है, ठीक है, तो आज की डेट में एकदम से उसकी वैल्यू होगी सौ रुपये। अब वो कोर्ट कचहरी के चक्कर में फंस गया उस कंपनी का शेयर, तो उसकी वैल्यू चार साल बाद तो पाँच या दस रुपये रह जाएगी। ओके, तो उस एसेट की जो वैल्यू है, उस लोन, उस कंपनी की वैल्यू वो भी तो कम हो जाती है, तो बैंक के हाथ वैसे कुछ नहीं आता। इसलिए कहते हैं कि मामले को टाइम पे इन्होंने सोल्व करने का एक सर्कुलर इशू किया था, बैंक्स को थोड़ी फ्री हैंड दी थी, थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी दी थी कि आप जैसे कैसे करके मामला निपटाओ, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट ने उसको इलीगल करार दे दिया। अच्छा, ये अगला सवाल इनसे पूछा गया कि एनपीए कैसे अनरिजोल्व रहे तो हमें नुकसान क्या होता है, तो वो इन्होंने बताया कि कैपिटल जो है लॉकड अप रहता है, वो मैंने आपको बता दिया। अच्छा, दूसरी चीज़ जो बोरोइंग कॉस्ट है सबके लिए बढ़ जाएगी इकोनॉमी के अंदर, जो गुड बोरोवर है उसको भी बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। किस चीज़ का बेनिफिट नहीं मिल पाएगा कि इंटरेस्ट रेट में जो कट है, बैंक्स जो हैं वो आगे तक इंटरेस्ट रेट पास पास होने नहीं कर रहे हैं। ओके, ये समस्या आ रही है यहाँ पे क्योंकि उनके ऊपर प्रेशर इतना है, उनको लगता है कि हमें थोड़ा अपना प्रॉफिट इंप्रूव करके दिखाना पड़ेगा, अगर हम अभी लोन सस्ता कर देंगे तो हमारा प्रॉफिट मार्जिन चला जाएगा, इसलिए वो आगे जो है इंटरेस्ट रेट के अंदर जो आरबीआई अनाउंस करता है वो अब आगे पास ऑन नहीं करते हैं। और एक तरीके से सरकार ने भी जो हाई कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है उसको एक तरीके से फील किया गवर्नमेंट ने भी, क्योंकि आपकी इकोनॉमिक साइकिल पूरी की पूरी वहाँ पे रुक जाती है। हम ये चाहते हैं कि हमारी इकोनॉमी एकदम दौड़े, आज क्राइसिस का टाइम है, आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेट करनी है तो इकोनॉमी को दौड़ाना पड़ेगा, बिजनेसेस को, ट्रेड को, उसको फैसिलिटेट करना पड़ेगा। तो अगर हाई कॉस्ट ऑफ बोरोइंग होएगी तो यहाँ पे बिजनेस एक्टिविटी महंगी हो जाएगी। ओके, अच्छा, अब इन्होंने एक बात बोली कि प्राइवेटाइजेशन को लेके, प्राइवेटाइजेशन ऑफ बैंक्स को लेके ये इतने खुश नहीं हैं। ओके, क्यों नहीं है?
तो इन्होंने कहा कि देखिए जो गवर्नमेंट बैंक्स होते हैं उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। कैसे? कि वो टैक्टिकल मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट में हेल्प करते हैं, ठीक है ना। और गवर्नमेंट ये कभी नहीं चाहेगी कि वो इतना इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट जो है वो छोड़ दे, अपने हाथ से जाने दे और प्राइवेटाइज कर दे। जो सरकारी बैंक होते हैं वो टैक्टिकल मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट, कि कब जो है मार्केट में पैसा छोड़ना है, कब जो है लोन सस्ते करने हैं, ये सारे स्टेप जो है सरकार लेती है। और इसीलिए जो है कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन को एक तरीके से इन्होंने बोला कि कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन नहीं होनी चाहिए। ओके, साथ साथ ये कहते हैं कि कभी ऐसी सिचुएशन ही नहीं आनी चाहिए कि आपका जो बैंकिंग रेगुलेशन है वो स्टेट गवर्नमेंट की क्या हालत है उस पर डिपेंडेंट हो, या फिस्कल बैलेंस ऑफ गवर्नमेंट है उसकी उसके ऊपर डिपेंडेंट हो। रेगुलेशन तो ऑलरेडी एक तरीके से अच्छा होना चाहिए, वो स्टेट गवर्नमेंट पे थोड़ी ना, वो आपकी स्टेट ऑफ गवर्नमेंट जो बैंक्स हैं, सरकारी बैंक की क्या पोजीशन चल रही है, कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना वो नुकसान में है, उसके ऊपर डिपेंडेंट ही नहीं करना चाहिए ना। जो चीज़ रेगुलेशन है वो तो अच्छी ही रहनी चाहिए, वो बैंक्स की हालत के ऊपर थोड़ी ना डिपेंड होनी चाहिए। तो ये इन्होंने सजेस्ट किया है। तो इसीलिए एक तरीके से रेगुलेशन को इम्प्रूव करो, सरकारी बैंक है उनका वर्किंग कल्चर, ठीक है ना, वो सारी चीज़ें रिफॉर्म करो, तो उसका इफेक्ट जो है हमें ज़रूर देखने को मिलेगा। प्राइवेटाइज करना कंप्लीट सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि कभी-कभी इन बैंक्स की ज़रूरत पड़ती है टैक्टिकल मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट के अंदर। ओके, तो ये इन्होंने सजेस्ट किया और काफ़ी अच्छा इनका ये सजेशन लगा। तो आप इनको कोट भी कर सकते हो अपने आंसर के अंदर, कोई कंपनियों को प्राइवेटाइज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, बैंक को प्राइवेटाइज करना कि नहीं चाहिए, वहाँ आप बोलो कि ऐसा उर्जित पटेल साहब ने अपनी किताब में लिखा है। अब Ram Madhav calls for flexibility on RCEP. अब आरसीईपी की जब बात चलती है तो कंट्री ऑफ ओरिजिन करके एक बात आपको सामने देखने को मिलेगी, ठीक है ना। अब कंट्री ऑफ ओरिजिन का क्या है, इंडिया कहता है कि जो कंट्री ऑफ ओरिजिन है इसको स्ट्रिक्टली इंप्लीमेंट करो। कैसे? कि देखो सारी जो है यहाँ पे चाइनीज़ प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा बनते हैं इस दुनिया में, ठीक है, तो ये उस प्रोडक्ट पे कंट्री ऑफ ओरिजिन का टैग लगना चाहिए कि ये चीज़ चाइना से बन के आ रही है, फिर उसके अकॉर्डिंग जो है उसके ऊपर जो ड्यूटी वगैरह लगनी है वो होगा। अदरवाइज़ होता क्या है कि कंपनी मान लो कहीं पे भी रजिस्टर्ड है, साउथ सिंगापुर के अंदर, ठीक है ना, तो वो अपना प्रोडक्शन यूनिट चाइना में रखेंगे, एक छोटी सी दुकान के अंदर अपना दफ्तर खोल लेंगे कि हाँ जी अब तो सिंगापुर की कंपनी है, ऐसा करते हैं वो, ठीक है। तो इसलिए होता क्या है कि प्रोडक्शन आपका चाइना से हो रहा होता है, सिंगापुर के साथ इंडिया का कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होगा तो वो इंडियन मार्केट के अंदर डंप होना शुरू हो जाएगा। ये हमने बोला था कि इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करो, तो वो बाकी जो आरसीपी वाले कंट्रीज हैं उसको माने नहीं वो। अच्छा, हमें डर था कि चाइनीज़ जो प्रोडक्ट्स हैं हमारी मार्केट के अंदर डंप किए जाएंगे, इसलिए हम इस डिस्कशन से बाहर आ गए।
तो अभी जो आरसीईपी के जो मिनिस्टर्स हैं उनकी बैठक हुई है, उन्होंने बोला है कि हम ओपन कर रहे हैं, तो इंडिया जब चाहेगा, अगर उनको लगता है कि आरसीईपी का हिस्सा बनना है तो इंडिया उसको ज्वाइन कर सकता है। अब इसको लेकर राम माधव जो है इन्होंने स्टेटमेंट दिया कि हमें थोड़ा फ्लेक्सिबल होना चाहिए। देखिए समस्या कहाँ पे आती है, ये जितने भी आरसीईपी के कंट्रीज़ हैं जिनके साथ हम जो डिस्कशन की बात कर रहे हैं, तो उन सब के साथ हमारा ना ट्रेड डेफिसिट है ऑलरेडी, ओके, तो हमें नुकसान ज़्यादा होगा, फ़ायदा कम होगा। जितने भी हैं एशियन कंट्रीज़ हैं इनके साथ भी है, ठीक है, चाइना के साथ भी है, ऑस्ट्रेलिया के साथ भी है, न्यूजीलैंड के साथ भी है, सबके साथ तो हमारा ट्रेड डेफिसिट है। अच्छा, आप ये देखो कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की अगर हम बात करें, ये आरसीईपी दरअसल एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ही तो है। तो अगर हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात करें तो एशियन के साथ हमारा तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पहले ही चल रहा है, तो ये सिर्फ मतलब चाइना, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के साथ ही तो एक्सटेंशन होगा इसका, ठीक है, तो थोड़ा सा ही तो हमें एक्सटेंशन मिलेगा, ज़्यादा एक्सटेंशन थोड़ा ना मिलेगा, तो इसीलिए हम इससे बाहर आ गए थे। अच्छा, दूसरी चीज़ इंडियन फार्म सेक्टर, उसको प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। लोकल प्रोड्यूसर, बहुत छोटा प्रोड्यूसर, एमएसएमई, इन सबको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है और ये इतना आसान नहीं होता। उससे पहले हमें क्या करना होगा, हमें जो है अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करना पड़ेगा। ये जो आत्मनिर्भर भारत है ना, इसके तहत हमें जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि वो कहीं पे भी जाके बिक सके। ये हमारा जो है अब फोकस होना चाहिए। उसके बाद हम सोच सकते हैं कि हम आरसीईपी का हिस्सा बने। पहले ही अगर हम हिस्सा बनेंगे, अभी हमारे प्रोडक्ट की उतनी क्वालिटी नहीं है, उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं है, उतना कॉम्पिटिटिव नहीं है इंडियन प्रोडक्ट, ठीक है। तो जब कॉम्पिटिटिव हो जाएगा तब हम एक तरीके से इनके साथ आगे काम कर सकते हैं। ये है आरसीईपी की पूरी कहानी। Rise in post traumatic stress disorder. तो देखिए सर, अभी लॉकडाउन हुआ है, ओके, इकोनॉमी भी डाउन चल रही है, uncertainty about future and fear of Covid, ये डर लोगों को एक तरीके से खा रहा है और डिप्रेशन में डाल रहा है, लोग डर रहे हैं, एंग्जाइटी अटैक आ रही हैं, ठीक है। तो और जो साइकोलॉजिकल प्रोफाइल है वो एक तरीके से सबकी जो है यहाँ पे चेंज हो रही है आम जनता की, और ये इसलिए जो है बहुत ही खतरे की घड़ी है। सरकार को भी यहाँ पे काम करना चाहिए, एज अ एज मतलब as a citizen, fellow citizen, सबको जो है यहाँ पे योगा अभी के टाइम पे करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेंटल स्ट्रेन वाकई बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना। ऐसा कहा जा रहा है कि 50 लाख जो है वो नौकरियां चली गई हैं, 50 लाख जॉब लॉस, अनएम्प्लॉयमेंट, ओके। तो अगर हम उसको समझें कि 50 लाख एक घर के अंदर चार लोग, 2 करोड़ लोगों की ज़िंदगियां सीधी सीधी इम्पैक्ट हो गई हैं, तो ये बहुत बड़ा नंबर है, इकोनॉमी के ऊपर बहुत एक तरीके से प्रेशर है। तो इसलिए अब थोड़ा हमें सोचना पड़ेगा, गवर्नमेंट को भी सोचना पड़ेगा, जो सिविल सोसाइटी है उसको यहाँ पे सोचना बहुत ज़रूरी है। तो प्रोएक्टिव सिविल सोसाइटी इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकती है, ठीक है, कि जो ज़रूरतमंद हैं, जो मेंटल हेल्थ से गुजर रहे हैं, समस्या है जिनको, उनके साथ डील करें, ठीक है। आप भी अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर संवेदनशील रहें, सेंसिटिविटी, ओके, ये बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है ना, कि आप कितने सेंसिटिव हैं दूसरे की समस्याओं को लेके। ये आपको दिखाता है कि आप कितने ह्यूमेन हैं।
मानवता के कितने करीब हैं। तो एथिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अच्छा, Hezbollah open new Lebanon pact proposal. तो दरअसल हिजबुल्ला कैसे फोकस में आया, तो आपको अगर ध्यान हो बैरूत के अंदर ये बॉम्बिंग हुई थी, ठीक है ना, लेबनान के अंदर, और उसके बाद हिजबुल्ला को काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था। तो अब वो हिजबुल्ला जो है वो पैक्ट पे आया है इनके साथ। अच्छा, वो कह रहा है कि हम मामले को थोड़ा जो है ढीला करेंगे, पीस लेके आएंगे पूरे रीजन के अंदर। और हिजबुल्ला है क्या, ये एक तरीके से टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जो इसराइल को टारगेट करती है और ये ईरान की सपोर्ट है इनको। ओके, शिया ग्रुप है ये, और लेबनान के अंदर ये काम करते हैं, ठीक है, टारगेट किसको करते हैं, इसराइल को। तो ये पूरी कहानी है। और अब ये एक तरीके से पीस की तरफ जाना चाह रहे हैं। और क्यों इनका नाम बीच में आया था, क्योंकि वो बेरूत ब्लास्ट में इनको बहुत क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा था, ठीक है ना। अच्छा, Ghani names council for peace deal in Taliban. तो यहाँ पे तालिबान टॉक्स की बात हो रही है। ओके, तो अब जो है मामला आगे चल रहा है। आपको अगर ध्यान हो तो यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, ओके, उसको मेन फोकस में रख के यहाँ पे बात हो रही है। प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में कैसे, आप देखिए जो ट्रंप साहब हैं वो एक डिप्लोमेटिक विन, अगर डिप्लोमेटिक विन की बात करें तो डिप्लोमेटिक विन एक उन्होंने कौन सी अभी जी, जीती है, वो है UAE Israel pact. Okay, UAE Israel का जो पैक्ट हुआ है वो उनकी डिप्लोमेटिक विन कही जा रही है, जिसका प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में उनको फायदा होगा। दूसरी, वो ट्राई कर रहे हैं कि तालिबान के साथ जो ये प्रॉब्लम है इसको निपटाया जाए। तो अगर उनके इलेक्शन से पहले इसके ऊपर कोई एग्रीमेंट हो जाता है, ठीक है, तो ये भी उनकी डिप्लोमेटिक विन बन जाएगी और उनके चांसेस अच्छे हो जाएंगे कि वो दोबारा इलेक्ट होके आ जाए। तो इसलिए इसके ऊपर अब खास फोकस जो है वो रखा जा रहा है, यूएस तालिबान पीस टॉक्स। ये आपको यहाँ पे समझते हुए आगे चलना है। ओके,
हम जो है the Hindu editorial analysis discuss करेंगे। तो पहले देख लेते हैं आज हमें कौन से कौन से एडिटोरियल है जो डिस्कस करने वाले हैं। So friends, we will discuss this one, development that will hardly put India at ease. Okay, तो वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड, वर्ल्ड बैंक जो रिपोर्ट इशू करता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, उससे रिलेटेड जो है ये एडिटोरियल है आज का। तो इसके अलावा हम एक और ये एडिटोरियल डिस्कस करेंगे, despite the messaging it is still advantage China. ठीक है, कैसे? तो देखिए, हम ये कह रहे थे कि बहुत सी फर्म्स जो हैं वो चाइना से निकल के इंडिया में इन्वेस्ट करेंगी, तो ऐसा नहीं हो रहा है। और क्यों नहीं हो रहा है, उन रीजंस को जो है इन्होंने इस एडिटोरियल में एक्सप्लोर किया है और हम भी इसको देखेंगे। अच्छा, साथ में अब ये देखिए, व्हेन क्राइसिस पे पॉलिटिकली, तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि आम जनता को अपनी समस्याओं के बारे में पूरी जानकारी है ही नहीं, क्योंकि उनका ध्यान भटका दिया जाता है अलग अलग मुद्दे उठा के। तो यहाँ पे हिंदुत्व पॉलिटिक्स और बाकी चीज़ों को जो है इन्होंने कवर किया है। तो इन तीन एडिटोरियल्स को हम जो है थोड़ा डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो friends, let's begin our session. A development that will hardly put India at ease. Okay, तो देखिए जो एनुअल डूइंग बिजनेस रिपोर्ट थी वर्ल्ड बैंक की, उसके अंदर कुछ डिस्क्रिपेंसीज फाइंड फाइंड की गई हैं कि कैसे जो डाटा कलेक्शन है उसके ऊपर सवाल उठाए गए हैं कि वो अगर गलत डाटा उठाएंगे तो रिपोर्ट गलत ही बनाएंगे। इसको देखते हुए यहाँ पे जो है उसका ऑडिट करवाने की बात अब चल रही है और इस साल जो है शायद रिपोर्ट ना रिलीज़ की जाए, ऐसा ये कह रहे हैं। अच्छा, ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्यों? डाटा इंटीग्रिटी को ध्यान में रखते हुए कि जो भी रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक देता है वो एक्यूरेट होनी चाहिए। क्यों एक्यूरेट होनी चाहिए? क्योंकि जो इन्वेस्टर है वो इस रिपोर्ट को ध्यान में रख के जो है अपना डिसीजन लेते हैं। ओके, तो इन्वेस्टमेंट के लिए ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की जो रैंकिंग है उसको कंसीडर किया जाता है और इसलिए इसका एक्यूरेट होना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे इन्होंने अलग अलग कंट्रीज़ की केस स्टडी ली है, तो इन्होंने एक तो इंडिया को यहाँ पे कंसीडर किया है कि कैसे इंडिया जो है लगातार इंप्रूवमेंट कर रहा है। ठीक है, और आप देखिए हम वन फोर्टियथ नंबर पे थे, 142, ओके, ये हमारी पोजीशन थी 2014 के अंदर और प्रेजेंटली सिक्सटी थर्ड हमारी रैंकिंग है। ओके, हमने बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट किया है। रेगुलरली बात भी आती है कि ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के अंदर इंडिया बहुत अच्छा कर रहा है। अच्छा, अब लेकिन ग्राउंड को अगर हम कंसीडर करें तो हमारी इकोनॉमी भी जो है स्लो डाउन हो रही थी, सब कुछ बुरा ही हो रहा है। ओके, तो जो ग्राउंड पिक्चर है वो डिफरेंट है। इट मीन्स डाटा कलेक्शन के अंदर कुछ ना कुछ जो है यहाँ पे गड़बड़ थी और वैसा ही कुछ एक्सपर्ट्स ने फाइंड आउट किया है कि इंडिया की जो रैंकिंग इंप्रूव हुई है वो दरअसल ग्राउंड सिचुएशन पे चाहे कुछ बदले ना बदले, मेथडोलॉजिकल चेंजेस की वजह से वो बदला है। भाई जिस बेस पे आप रैंकिंग को कैलकुलेट कर रहे हो, डाटा को एनालाइज कर रहे हो, वो मेथड बदला है, उस मेथड बदलने की वजह से इंडिया इंप्रूव हुआ है। ठीक है, ऐसा ये कह रहे हैं। लेकिन आप देखिए हमने रिफॉर्म्स काफ़ी किए हैं, गवर्नमेंट ने लेबर रिफॉर्म, लैंड रिफॉर्म, हर रिफॉर्म तो मतलब चल रहा है। अच्छा, यहाँ पे एक डिबेट सामने आती है कि इंडिया के अंदर जो डाटा कहाँ से कलेक्ट किया जाता है, ओके, डाटा कलेक्शन। अच्छा, इसके ऊपर हमेशा सवाल उठता है और ये कहते हैं कि आप सिर्फ जो है मेट्रो सिटीज़ को टारगेट करते हो, बाहर और भी तो सिटीज़ हैं। अब वहाँ पे दो प्रकार के एग्जाम्पल होते हैं, कई सिटीज़ तो बहुत अच्छे होते हैं, ओके, जहाँ पे फैसिलिटीज़, लॉजिस्टिक्स वगैरह बहुत बेहतरीन चल रहा होता है, और कई पे बहुत ही पुअर, पुअरली इक्विप्ड, ठीक है, वहाँ पे सड़कें अच्छी नहीं होती। तो ये एक अलग डिबेट है। ओके, तो डाटा कलेक्शन को लेके भी सवाल जो है उठाए गए हैं। तो आप देखिए यहाँ पे अब इन्होंने इंडिया का एक एग्जाम्पल लिया, फिर इन्होंने चिले और रशिया का एग्जाम्पल लिया है। चिले का क्या एग्जाम्पल लिया कि कैसे चिले के अंदर हालात इतने ख़राब नहीं थे, लेकिन चिले की रैंकिंग बहुत बिगड़ती गई। ओके, तो एक तरीके से ये भी कहा जाता है कि जो रैंकिंग है वो वर्ल्ड बैंक के बायसनेस की वजह से है। क्यों? क्योंकि चिले के अंदर जो सरकार थी वो लेफ्ट ओरिएंटेड सरकार थी। ओके, और वर्ल्ड बैंक आप देखोगे तो वो सिर्फ जो है एक तरीके से उसमें वेस्टर्न पावर्स का डोमिनेंस है।
वो यहाँ पे एंगल भी एक्सप्लोर किया गया है। तो वो कहते हैं कि चिले की रैंकिंग उन्होंने थर्टी फोर्थ पोजीशन 2014 में थी और सिक्सटी सेवन्थ बताई 2017 में। तो वो कहते हैं कि इतने साल के अंदर बिगड़ नहीं सकता कुछ, ठीक है ना, ये भी इन्होंने कंसीडर किया गया है। ओके, अच्छा आप देखिए, इसके अलावा उन्होंने रशिया की बात की, तो देखो रशिया ने कितना बड़ा जंप किया, वन ट्वेंटी उनकी रैंकिंग थी 2012 में और सीधा बीसवें पे आ गए छः साल के अंदर। मतलब चाइना, ब्राज़ील, इंडिया सबसे वो एक तरीके से आगे निकल गए। अच्छा, रैंकिंग इतनी अच्छी होगी लेकिन इन्वेस्टमेंट वहाँ पे हुआ नहीं। ओके, अगर रैंकिंग अच्छी होनी चाहिए हो आपकी तो आपके यहाँ पे कैपिटल इनफ्लो भी तो बढ़े, लेकिन वैसा हुआ नहीं। इट मीन्स ग्राउंड सिचुएशन और जो वर्ल्ड बैंक रैंकिंग इशू करता है उसके अंदर डिस्क्रिपेंसीज हैं, ओके, डिफरेंसेस हैं। अच्छा, अब यहाँ पे वर्ल्ड बैंक का जो इंटरनल वॉचडॉग है, इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन ग्रुप है एक, ओके, उन्होंने भी ये पाया है कि कुछ ना कुछ इसमें गड़बड़ होती है और वो कहते हैं कि वर्ल्ड बैंक जो भी रैंकिंग इशू करता है ज़रूरी नहीं है वो बिल्कुल एज इट इज़ जो है सिचुएशन आपके ग्राउंड पे हो। क्यों? देखो हिस्ट्री कुछ अलग बताती है, कुछ वेरिएशन हिस्ट्री ने भी बताए हैं कि कैसे परफॉर्मेंस के अंदर ज़रूर ज़रूर जो है वेरिएशन रहते हैं, ठीक है ना, पॉलिसी कैसी चल रही है, रजीम कैसा है। तो इसको ध्यान में रखते हुए एक बात साफ होती है कि जर्नलिस्टिक सिंप्लीफिकेशन नहीं हो सकती, मतलब सिंपलिस्टिक जर्नलाइजेशन हम नहीं कर सकते, इतना आसान नहीं है, बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ें होती हैं जिसके ऊपर जो है आपका बिजनेस एनवायरनमेंट डिपेंड करता है। तो इसको सिर्फ कुछ पैरामीटर्स को कंसीडर कर लेना, आपने पूरे देश के अंदर नहीं घूमे, एक दो शहरों में गए, वहाँ के बेस पे पूरे देश का उन्होंने एक तरीके से Analysis कर लिया, तो वो चीज़ एक्यूरेट नहीं होगी। सेम इंडिया के बारे में भी होता है कि अगर आप इंडिया के ऊपर देखो, इतना डाइवर्स कंट्री है, इतने ज़्यादा स्टेट्स हैं यहाँ पे, हर स्टेट की कैपेसिटी डिफरेंट है, तो साउथ के किसी स्टेट से जो है अगर आप स्टेटिस्टिक्स लोगे तो वहाँ पे आपको अच्छे पैरामीटर मिलेंगे, यूपी बिहार इधर जाओगे तो पैरामीटर बुरे मिलेंगे बिजनेस एनवायरनमेंट को देखते हुए। तो इतनी ज़्यादा वेरिएशन है यहाँ पे, ओके, इसलिए जो है वर्ल्ड बैंक को अब यहाँ पे सोचना चाहिए और उनको रीलुक करना चाहिए कि किस मेथड को यूज़ कर रहे हैं वो उसको इम्प्रूव करें, रिफॉर्म करें, ओके, ऐसा इन्होंने सजेस्ट किया है। अब हम देखते हैं कि despite the messaging it is still advantage China. कैसे? देखो अब दिल्ली ने इतना एफर्ट मारा, ठीक है, हमने जो है एप्पल को यहाँ पे अट्रैक्ट कर दिया, हमारे यहाँ पे एप्पल के आईफोन अब बनेंगे, ओके, लेकिन बात ऐसी है अभी भी हम चाइना को मैच नहीं कर सकते। रीज़न क्या है? देखो लॉजिस्टिक्स वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना। इंडिया के अंदर लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कितनी है? ट्वेल्व परसेंट पड़ती है। चाइना के अंदर लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कितनी है? Nine percent, okay, nine percent China में, मतलब चाइना का प्रोडक्ट ज़्यादा कॉम्पिटेटिव होगा, अंडरस्टूड है, ठीक है। अच्छा, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर लो तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी चाइना में अच्छा है, ठीक है ना।
अब इन चीज़ों को इन्होंने हाईलाइट किया है कि कैसे जो है अभी भी चाइना एक तरीके से स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। तो देखो इंडिया की अगर हम बात करें, हमारे स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या क्या हैं। हमारे यहाँ पे डेमोक्रेसी है, चलो ठीक है। हमारे यहाँ पे कोई ऐसे गवर्नमेंट हैकर्स नहीं है जो किसी भी फॉरेन कंपनी के इंडस्ट्रियल सीक्रेट चुराना चाहते हैं। तो चाइना में ये भी डर होता है कि जो सरकारी हैकर उन्होंने रखे होते हैं वो एक तरीके से कंपनी को ही टारगेट करते हैं और वहाँ से इंडस्ट्रियल सीक्रेट चुराने में लगे रहते हैं। अच्छा, इंडिया की एक और खास है कि हम ओपन वाइब्रेंट प्रेस है हमारे यहाँ पे, इंडिपेंडेंट जुडिशरी है। अब इतनी एडवांटेज होने के बाद भी चाइना क्यों फेवरेबल है? ओके, बात है साफ सी, तो वो मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि लॉजिस्टिक्स कैसे। आप ये देखो कि चाइना के अंदर जो कंपनी इन्वेस्ट कर रही है उसे क्या चाहिए, उसको चाहिए प्रिडिक्टेबल, ठीक है ना, प्रिडिक्टेबल पॉलिसी। तो हमारे यहाँ पे पॉलिसी कितनी प्रिडिक्टेबल है इसको लेके एक तरीके से सवाल उठाए जाते हैं। ओके, हमारे यहाँ पे पॉलिसी ऐसी कही जाती है कि एंटी कॉम्पिटिटिव है, जो फॉरेन इन्वेस्टर को हेल्प नहीं करती। मतलब क्यों, देखो हमारे यहाँ पे जैसे इन्होंने बोला कि फॉरेन ई कॉमर्स जो कंपनीज हैं उनके ऊपर टैक्स लगेगा, जो एजुकेशन प्रोवाइडर्स हैं, कोई यहाँ पे फॉरेन यूनिवर्सिटी यहाँ पे अपने यहाँ कैंपस खोलना चाहती है तो उनके ऊपर टैक्स लगेगा। इस तरीके से फॉरेन इन्वेस्टर्स को काफ़ी डिसएडवांटेज झेलनी पड़ती है as compare to domestic player. तो वो क्यों आके हमारे यहाँ पे बिजनेस करेंगे? ओके, तो उनको ये जो है कॉम्पिटिटिव थ्रेट के तौर पे दिखता है कि कैसे जो है इंडिया अपनी जो डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं उनको फेवर करेगा और हमें फेवर नहीं करेगा। अच्छा, आप ये देखो हमारे यहाँ पे जितने भी फ़ायदे हों बाकी चीज़ों में, गवर्नेंस जो भी हो, लेकिन जो बिज़नेस होता है उसको बिज़नेस के पैरामीटर्स के तौर पे हम देख देखना चाहिए, ठीक है ना। और वहीं पे जब कंपनी आके ये डिसीजन लेगी कि इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करना है कि नहीं करना, तो वो इन चीज़ों को ज़रूर कंसीडर करेगी। तो इसके अंदर आप देखो चाइना एडवांटेज क्या करता है, देता क्या है। तो आप देखो इन्वेस्टर को क्या क्या फ़ायदा है वहाँ पे। अच्छा, एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है उधर, ठीक है, स्किल लेवल अच्छा है। स्किल लेवल कैसे अच्छा है, देखो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स, इसकी जब बात होती है, ठीक है ना, ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स, उसके अंदर इंडिया की रैंकिंग, इंडिया के जो पॉइंट है वो पॉइंट फोर फोर है। चाइना कहाँ पे है? चाइना है पॉइंट सिक्स सेवन पे। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि एक जो चाइनीज़ है वो सिक्सटी सेवन परसेंट एफिशिएंट है और एक जो इंडियन है वो फोर्टी फोर परसेंट एफिशिएंट है, ठीक है। अब इतना बड़ा डिफरेंस आ गया, मतलब हमने अपनी लेबर को स्किल्ड नहीं किया, हमने यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बनाया, तो इसलिए ये हमारे लिए कोई ड्रॉबैक की तरह काम कर रहा है। अच्छा, आप ये देखो, ठीक है, अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने काफ़ी जो है एफर्ट मारा है, की सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया है, ठीक है ना, और कंपनीज से भी पूछ रहे हैं कि आप बताइए आपको क्या चाहिए, जो भी रोड ब्लॉक्स हैं हम उनको रिमूव कर देंगे, इंडियन आप यहाँ पे इन्वेस्ट कीजिए, ठीक है। हमारा एक एफर्ट अभी है। अच्छा, लेकिन हम अब स्पेशल इंडस्ट्रियल जोन की अगर हम बात करें, चाइना के अंदर तो बहुत बड़े बड़े हैं, वहाँ पे लॉजिस्टिक्स, रिसर्च एंड डेवलपमेंट सब पे जो है बेहतरीन पैसा खर्चा जाता है, ठीक है ना, हर उसमें वो हमसे ज़्यादा जो है एलोकेशन रखते हैं। आप देखो स्पेशलाइज्ड इकोनॉमिक जोन की बात करें, इंडस्ट्रियल जोन की बात करें, तो चाइना के अंदर जो इंडस्ट्रियल जोन है वो एस सी जेड की अगर हम बात करें तो वो हरियाणा और पंजाब जितने बड़े बड़े हैं, स्टेट जितने बड़े बड़े तो उनके इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं, तो आप खुद ब खुद अंदाज़ा लगा लो कि कितनी बड़ी इंडस्ट्री एक्टिविटी, इंडस्ट्रियल एक्टिविटी वो वहाँ पे होती है। अच्छा, अब दूसरी चीज़ों को समझें, अगर हम आर एन डी की बात करें, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर, तो इंडिया ने पिछले 20 साल में 0.8% ऑफ जीडीपी जो है वो ले दे के खर्च किया है, ओके, आर एन डी पे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे। चाइना की अगर हम बात करें तो 3% ऑफ जीडीपी जो है वो अपना खर्च कर रहे हैं इसके ऊपर। एक तो उनकी जीडीपी साइज़ बहुत बड़ी है, हमसे 4-5 गुना बड़ी है, उसके अलावा उनका जो उस पर इन्वेस्टमेंट है वो भी बहुत ज़्यादा है। तो इन चीज़ों का ज़रूर ज़रूर फ़र्क पड़ता है। अच्छा, तो ये कहते हैं कि अभी रिसेंटली डब्ल्यूटीओ ने एक तरीके से इंडिया को वो मतलब वहाँ पे इंडिया को वहाँ पे हार मिली है। क्यों? उन्होंने ये बोला है कि जो हमारी स्पेशल इकोनॉमिक जोन की पॉलिसी है वो ठीक नहीं है, तो हमें जो है जो रूलिंग मिली वो अगेंस्ट मिली इंडिया की स्पेशल इकोनॉमिक जोन की पॉलिसी के। तो ये कहते हैं कि इसको फ़ायदा उठाना चाहिए और हमें अपनी पॉलिसी को रिफॉर्म करना चाहिए। कहते हैं कि जो डब्ल्यूटीओ कह रहा है वैसा कर लो आप, तो आप क्या करोगे, उससे होगा क्या, आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो भी बढ़ जाएगी, ठीक है ना, एक्सपोर्ट्स जो होगा वो भी आपका इंप्रूव होगा और फॉरेन कैपिटल भी आ जाएगा। तो डब्ल्यूटीओ ने कुछ सोच समझ के तो एक इंडिया की पॉलिसी को एक तरीके से इंडिया की पॉलिसी के अगेंस्ट जजमेंट दिया होगा, तो उसको जो डब्ल्यूटीओ चाहता है वैसा हम करें तो हम अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर कर सकते हैं। तो ये इन्होंने सजेस्ट किया है, ओके। साथ साथ ये कहते हैं कि हमें ना स्टेट्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और लिंकिंग ऐसी करनी चाहिए कि जो हमारे साउथ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, ओके, ये मान लो इंडिया है तो ये हो गया आपका साउथ ईस्टर्न स्टेट्स, तो इनको लिंक कर देना चाहिए साउथ ईस्ट एशिया के साथ, ओके। तो ये हमारा सप्लाई चेन मैकेनिज्म होना चाहिए पूरा बिजनेस का, भाई यहाँ पे जो है प्रोडक्शन यूनिट लगाओ और इधर जो है एक्सपोर्ट करो, ठीक है ना। ये इन्होंने एक तरीके से सजेस्ट किया और इस पर सोचा भी जा सकता है। और स्टेट्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना भी बहुत ज़रूरी है। अच्छा, इसके मतलब फ़ायदा क्या होगा, इन्वेस्टर को थोड़ा रीअश्योरेंस रहेगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कमिटेड रहती है और वो रेगुलरली स्टेट्स को सपोर्ट करेगी इररिस्पेक्टिव ऑफ द पार्टी. मतलब ऐसा हिंदुस्तान में बोला जाता है ना कि कोई पार्टी अगर चेंज हो जाए, स्टेट में दूसरी पार्टी की गवर्नमेंट है तो सेंटर उसको परेशान करता है, तो उसमें क्या होता है इन्वेस्टर का भी थोड़ा जो है कॉन्फिडेंस लो हो जाता है। अब यहाँ पे इस चीज़ को भी एश्योरेंस मिलेगी जब सेंटर जो है अच्छे तरीके से उन्हीं स्टेट्स को जो है अच्छा फंड्स देगा, अच्छी हेल्प देगा। अच्छा, उसके साथ साथ ये कहते हैं कि हमें जो है एक फ्रेमवर्क की ज़रूरत है, ओके। फ्रेमवर्क कैसे? देखो रिसेंटली हमने काफ़ी काम किया है, ठीक है ना। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक तरीके से नंबर ऑफ स्टेप्स जो है वो रिड्यूस कर दिए कि आपको परमिशन कितनी चाहिए बिजनेस स्टार्ट करने के लिए। अच्छा, इंट्रा मिनिस्ट्री कोऑर्डिनेशन जो है वो भी बढ़ गया है यहाँ पे एफडीआई के अंदर खासकर। तो ये कुछ चीज़ें हमने की हैं, लेकिन यहाँ पे बात ये कह रहे हैं कि जो अपॉइंटमेंट वाली चीज़ें हैं हाई लेवल पे, ठीक है, या फिर पीएमओ के अंदर जो है वहाँ पे जो है एक तरीके से कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए गोल्स को ध्यान में रखते हुए कि कैसी पॉलिसी रहेगी, क्या गोल रहेंगे, कैसे लोगों का अपॉइंटमेंट होगा, उसके अंदर कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। उसको ध्यान में रखते हुए ये कहते हैं कि एक पॉलिसी फ्रेमवर्क की ज़रूरत है जो कि ट्रांसपेरेंट हो, प्रिडिक्टेबल हो, ऐसा ना हो कि कंपनी यहाँ पे इन्वेस्ट करे और फिर चार दिन बाद हमने पॉलिसी बदल दी, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो प्रिडिक्टेबल एनवायरनमेंट चाहिए कंपनी को, किसी भी कंपनी को इन्वेस्ट करने के लिए। तो इसीलिए जो है ये सब इम्पैक्ट डालेगा और हम जो है और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को यहाँ पे ला पाएंगे। ओके, ये इनका सजेशन है, ठीक है ना। कंसिस्टेंसी होनी चाहिए पॉलिसी के अंदर, ये बहुत ज़रूरी है। अच्छा, अब हम देखते हैं कि when crisis पे पॉलिटिकली क्यों। अब देखो क्या होता है, ये कहते हैं कि एक तरीके से अब इतने सारे क्राइसिस आ रहे हैं, लेकिन अगर हम हमारे प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की पॉपुलैरिटी की बात करें तो वो बढ़ रही है। ओके, अच्छा, आप देखो बॉर्डर के ऊपर, ठीक है, गड़बड़ चल रही है, चाइना का एंगल हो गया, नेपाल का एंगल हो गया, यहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी के लिए हमारे खतरा है, no doubt about it. Covid का एक तरीके से इम्पैक्ट है, नो डाउट अबाउट इट। अब इतनी सारी समस्याएं हैं, लेकिन फिर भी प्राइम मिनिस्टर की इन्होंने कहा है कि पॉपुलैरिटी जो है वो बड़ी है। ओके, अब ऐसा क्यों हो रहा है, इन चीज़ों को इन्होंने हाईलाइट किया है। तो ये कहते हैं कि हमारी जो रजीम है वो पर्सनैलिटी ड्रिवन है, ठीक है ना, व्यक्ति पे डिपेंड कर रहा है कि वो कैसे जो है एक व्यक्ति के ऊपर पूरी सरकार निर्भर कर रही है, पर्सनैलिटी ड्रिवन चल रहा है सब कुछ। अच्छा, तो ये कह रहे हैं कि जनता जो है अपनी ज़रूरतें, मटेरियल और सोशल क्राइसिस जो है उनका, वो नज़रअंदाज कर रही है। ओके, वो क्यों नज़रअंदाज कर रही है? क्योंकि उनका ध्यान भटका दिया जा रहा है हिंदुत्व राइट विंग पॉपुलिज्म के द्वारा। ओके, उनका ध्यान भटका दिया जा रहा है, इसके अंदर मीडिया और इन सब चीज़ों का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसा इन्होंने बोला है। तो ये कहते हैं कि देखिए डीमोनेटाइजेशन हुआ, ठीक है, उसके बाद भी कोई इतना ज़्यादा शोर नहीं मचा। तो अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हम जो है अपनी पॉलिटिक्स को विकास से विश्वास की तरफ लेके जा रहे हैं। मतलब पहले जो एक तरीके से पॉलिटिक्स की थी हम डेवलपमेंट करेंगे, अब जो है विकास, विश्वास, कि हम एक तरीके से अपने लीडर के अंदर, लीडर को ऐसे पोर्ट्रे किया जाता है कि आम जनता उनके अंदर विश्वास कर ले। तो आम जनता की साइकोलॉजी को यहाँ पे जो है इम्पैक्ट किया जा रहा है। तो एक ये चाइनीज़ नॉवलिस्ट हैं येन लिंके, ओके, इन्होंने बोला कि इंडिया के अंदर ना एक कंसेप्ट चलता है शेंशी जुई माइथोरियलिज्म। ओके, माइथोरियलिज्म। अब माइथोरियलिज्म कैसे है कि देखो माइथोलॉजिकल जो थ्योरीज होती हैं, जो स्टोरीज होती हैं, वो ये बता के जनता के बीच में छोड़ी जाती है, मतलब उनको इतना ज़्यादा उनको समझाया जाता है कि ये चीज़ हकीकत हो रही है। कैसे? आप देखिए राम राज्य की बात करें तो राम राज्य जो है आपका राम मंदिर बनने से नहीं आएगा, ठीक है ना, वो आम जनता जनमानस को एक तरीके से बेहतर बनाने से राम राज्य आएगा। लेकिन लोगों का ध्यान भटका दिया जाता है कि हम ये करेंगे, ठीक है, वो आम जनता की अपनी ही एक तरीके से सोच है, ठीक है। उनको कोर्ट ने डिसीजन दिया है तो कोर्ट ने डिसीजन दिया बिल्कुल सही दिया है, उसमें कोई वो नहीं है। लेकिन माइथोरियलिज्म का इन्होंने ये मतलब बताया है कि कैसे आम जनता का ध्यान भटका दिया जाता है। ओके, अच्छा, आप देखिए कि नॉर्मेटिव फ्लक्स की बात करें। अच्छा, नॉर्मेटिव फ्लक्स क्या है? तो वो ये कह रहे हैं कि आम जनता को व्हाट्सएप के थ्रू और बाकी सोशल मीडिया के थ्रू उनकी सोच को बार बार इन्फ्लुएंस किया जाता है। ओके, बार बार इन्फ्लुएंस किया जाता है। अच्छा, और दूसरी चीज़ कि जो चीज़ थोड़ी सी अलग बात करता है, which do not conform to their dominating cognitive wishes, जो मेजोरिटी की विश है उससे थोड़ी सी भी अलग से बात करता है तो उसको एबनॉर्मल और एक्सट्रीम कह दिया जाता है। ओके, ऐसा ये कह रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर आपने, इन्होंने कहा कि मेजोरिटी ने एक सेक्शन ऑफ पीपल को ही हमने डिमोनाइज करना शुरू कर दिया। अब तबलीगी जम, जमात, ठीक है, वो केस हुआ था तो हमने एक तरीके से एक धर्म के ऊपर जो है उंगलियां उठानी शुरू कर दी थी, ठीक है ना, वो चीज़ गलत थी, ऐसा नहीं होना चाहिए था, फेलो सिटीज़न है, ठीक है। अच्छा, आप दूसरी चीज़ देखिए कि एक तरीके से जो हमारे सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम है, स्ट्रक्चरल और सिस्टमेटिक प्रॉब्लम, उसकी तरफ से ध्यान हटका दिया जाता है, भटका दिया जाता है और एक ऐसी स्टोरी बता दी जाती है कि सब कुछ ठीक है, ग्रैंड आइडियल लोगों को समझा दिया जाता है, ओके, डिल्यूजनल जिसे बोलते हैं, और इसको यहाँ पे नुकसान होता है। आम जनता अपनी जो समस्याएं हैं वो भूल जाती है, हमें करप्शन से लड़ना है, हमें भूखमरी से लड़ना है, पॉवर्टी से लड़ना है, और ध्यान टीवी डिबेट्स के थ्रू कहाँ जाएगा, सोशल मीडिया के थ्रू कहाँ जाएगा, अलग अलग मुद्दों पे, ठीक है ना, मंदिर मस्जिद की लड़ाई करवा दी, ये सब चीज़ें जो हैं ये होनी, ये गलत है। ओके, और एक तरीके से ये कस्टमाइज टेक्निक बन गई है अब, जो कि साइकिक रिस्पॉन्स जो है सोसाइटी का वो बदल रही है। ओके, तो आप देखिए कि जब कोविड नाइन्टीन हो रहा था, अब इतनी बड़ी क्राइसिस चल रही है, लेकिन हमारा ध्यान कहाँ चल रहा है, क्या न्यूज़ क्या सुना रहे हैं, एक जो है एक्टर के सुसाइड के ऊपर जो है उसके पूरी कहानी सुना रहे हैं। अच्छा, फिर एक ने क्या है कि सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम को टारगेट किया बेस्ड ऑन रिलीजन, ओके, ऐसी चीज़ हुई, तो ये चीज़ें गलत हैं। ओके, अच्छा, आप देखिए कि एक चीज़ साफ है कि हमारे यहाँ पे ना मोरल डिके है, ठीक है ना, ये नहीं होना चाहिए था। ओके, और ये बोलते हैं कि ओपोजिशन एक तरीके से कोई पॉलिटिकल एक्शन यहाँ पे नहीं ले रहा, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी, कोई पॉलिटिकल एक्शन यहाँ पे नहीं ले रहा, और ये ही एक तरीके से गलत चीज़ है। तो ये पूरी बातें इन्होंने कही हैं। I hope this session is helpful for you guys. Please subscribe our channel. Thank you.